पॉलिटिक्स में ये सब कॉमन है मैं समझ सकता हूँ सर लाशें समंदर में डूप जाएंगे कोई सबूत नहीं बचेगा गट मैंने सब को मार दिया कोई शक ने लेकिन वो कर दो कर दो कि फिनिश इंड तुम लोगों ने गिफ्ट खरीदने का जो प्रोग्राम बनाया है उसका बिल देखके में उपर ही चला जाओ तुम्हारा दिल इस लड़की से जुड़ा हुआ है ये तुम्हारे घरवालों को बताना है इसलिए देशी मसाले में मिक्स करके उन लोगों के सामने पेश करना है मैं सिर्फ अपना फर्ज निभाऊंगा कोशिश करूँगा जितना मेरे हाथ में है आगे तुम जानो ये जाने और परिवार वाले देखो बेटा हम लोगों को उनका दिल जीतना है इसलिए गिफ्ट खरीदा तो भाई में भी तो उनका दिल जीत सकती थी ना अंकल जी अंक होगी मुझे आपको क्या इतना भी पता नहीं है इंडिया से आगे है देखो बेटी नासा वालों ने रॉकेट भेजा सरूर लेकिन उसे बनाया अब्दुल कलाम ने ये दिमाग सिर्फ इंडिया वालों में है जन्रल नानेज बढ़ाओ बेटी नख्वास खरता रहता है त नेहा गुरुजी से फिर बत्तमीजी कृष्णा तुम्हारा रियक्शन बहुत लेट आता है थोड़े पहले आ जाती तो अवा का रुख देखकर छत्री पकड़ना मैंने आप इससे सीखाए गुरुजी जो गुरु सीखाएगा वही चेला सीखेगा ओहो करेक्ट है वैसे इससे कितनी लेंग्वेज मालूम है यह एर उस्टेस है ना इसे बहुत सी लेंग्वेजिस आती है ओ मदर लेंग्वेज को अधर लेंग्वेज से डॉमिनेट कर दिया है इसने क्रिश्णा एक काम करते हैं इसकी भाषा से हमारी और तुम्हारी भाषा तो सत्यानाश हो रह मेरे कान के परदे फट जाएंगे तो आप अपने कान में रुई टाल दीजे गुरू जी इस विकट सिचुएशन में पता नहीं मैं अपने आपको कैसे समालू भलाई इसी में है कि मैं अपना धकन बंद करके पढ़ा रहा हूं तू जहां भी जाएगा मौत तेरा पीछा नहीं छोड़ेगी यह वाइज एक मेरा हिलागा है मेरी इजासत के बिना यहां परिंदा पे पर नहीं मार सकता मैं मौत का सोधागर हूं हुआ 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 है इसे नस्दीक के हॉस्पिटल ले जाओ सेया तुम जाके गाड़ी में बैठ जाओ थाओ ठीड़ थाओ हुआ हुआ है है बजूष को रचते है तो हुआ हुआ है हुआ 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 है गाड़ी पीछे ले लो सड़क के बीच ओ बीच मार रहा है मुझे अपना पता दे तेरे घर में कुछ के मारता हूँ मेरे अंदर एक बुरी आदत है इज़त देने वाले को जिन्दगी और आखे दिखाने वाले को मौत देदा हूँ चाकू दिखा कर कान भटने जैसी आवाज में बात करने वाले को देख कर मेरा दिमाग सटक जाता है याड कि बेटा याद आखे आख तुम भाज करो तुम्ने पेचान लिया पेटा तुम्हारा ठेरना ठीक नहीं है यहां से चले जाओ यहां मत रुके फिकर मत कीजिए मुझे कुछ नहीं होगा यह बताएए आप के यह अश्यां रा वानन ठीक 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 है है न वहां पर आऊँगे तो उन्को बहुत अच्छा लगेगा अच्छा उनकी बेटी कि की शादी है क्रिश्न ऑनका जैने कर दें है की हमदा मैं एक्स्ट्रा लगिज्च तुम्हें क्या इसे यहीं पर भड़ी रहने दो वक्त आने पर ऊपर पहुच जाएगा बैचारे उम्रद अराज है कहां सोएंगे कोई दूसरा ऑप्शन बताओ ना यहां श्यू पॉलिश कर यह स्टेशन भेजते हैं क्या तुम्हारा कोई अपना होता तो तुम यहीं करती गया चलो तीसरा ऑप्शन बताओ मेरा चेला मेरे बारे में कितने ऑप्शन सोच रहा है कहीं से चौब लाकर इसके ठुक्रे ठुक्रे करके खुटों को खिला देते हैं अरे फिंगर प्रिंट से हम पर केस हो गया तो तो जाकर गलफ्स ले लो कोई सब्सक्राइब यह आइडिया तो बहुत ही अच्छा है गुरुजी आप कब जागे बिल्कुल सही वक्त पर कर राम नाम सत्य है कहकर शम्चान ले जाने का इरादा है क्या, तू भी वक्त के साथ रंग बदलता है, बेटा, काड़ी तयार है, ऑक्या, टैंक यू, बासकर चलता हूँ, ऑके, बाए, ठीक है चलिए, बेटा, तुम इस शहर में आयो है इस बारे में, बार पीट के बारे में रागो जी की बेटी की शादी के बारे में किसी से कुछ मत कहना क्यों क्या पता कौन हमारा दोस्त है कौन दुश्मन बहतर है इन बातों को हम राजी रखें हुआ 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 है वैसे भावी हमें बहुत अच्छी लगी लेकिन मैं तो कहूंगा वो लड़की आपके लिए ठीक नहीं है जिन्दगी भर थोड़े ना रखना है यार किया हुआ है अब हुआ है किसी गड़ी चलाते हैं क्या हाँ ये लो तुम पेलो बेटा शुक्रिया ये ग्लास भी भाईया को ही दे दो ना बेटा तुम भाईया की फिक्र छोड़ो और अपना ग्लास पर खुड़ो लगता है कहीं पर कोई बड़ा हादसा हुआ है ये आगे ना बड़े इसी की उमीद है इन सब बातों की फिक्र करने के लिए आपके बिटा लिया है आप किस गाउं के हैं करनूलू यहां आनी के बज़े क्या सर यह लोग मेरे घर लड़की देखने के लिए रूको यह पंचायत क्यों बुलाई गई और हम से इतनी तैकिकात क्यों हो रही है मुझे किसी भी सवाल का जवाब नहीं देना है मेरे गाउं मेरी हैसियत क्या है ज हो या दादागिरी में और यह कौन है जानते हो सिर्फ मेरे घर का ही नहीं इस पूरे स्टेट का जांबाज लीडर है आप कह रहे हैं यह जांबाज लीडर है फिर भी जनता की दुखदर्द को समस्ता नहीं खैर जो होना था सो हो गया जो घायल हुए है उन्हें इलाज का पैसा दीजिए इस एक्सिडेंट से हमारे गाउं के लोग नाराज हो गये हैं माफी मांग कर आप जा सकते हैं क्या मेरा नाम सुनते ही अच्छा चोकी पतलून गीली हो जाती है लड़की देखने आया हूं इ कि इन दो कोड़ी के इंसानों से मैं माफी मगूं प्रूंग है आए कि नमस्ते यह कॉलेज एक खास मकसद से बनाया गया है हमें ख्याल रखना है कि बच्चों को अच्छी से अच्छी शिक्षा दें इस बार के रिजल्ट में और इंप्रूव्मेंट होनी चाहिए इसके लिए जो जरूरी हो वो कीजिए मां आओ बेटा नमस्ते नमस्ते अच्छा मुच्छा दिया तुझे सारा काउं जानता है अब मुझे भी जान जाए मालिक आपका इंतजार कर रहा है आपके बेल हो गई है मालिक, इंते अहा है बाई बाई किस ने किया रानी और उसके बेटे को हम लोगों ने किटनैप किया और तेरे ही लोगों के सामने मेरे लड़के के पैरों में गिर कर तेरा पती माफी मांगेगा तो ही मैं तुझे यहां से चाने दूँगा हमारी पहिज़ती करता है वो अब तो देखती चाहा उसकी किसमत में कैसे बदलता हूँ किसमत बदलने के लिए क्या भगवान ब्रह्मा है आप इस काउं के बड़े हैं तो वो उस काउं के बड़े हैं मेरे पती की एक कमजोरी है जो उनके परिवार परवार करते हैं वो उनका नाम और निशान मिटा देते हैं इंसान ये बात क्यों नहीं समझता कि इंसा से जंग नहीं जिती जादी जो इंसान आंसों से पिखलता है वो तलवार से नहीं डरता शेर के सामने गीदरों की कभी अवकात ना थी और ना कभी होगी वो हमेशा जंगल का राज़ा रहता है तुमसे वो नहीं जरेगा एक छोटा सा लड़का हम सब पर बिजली बनकर टूट पड़ा भाई वो देखते ही देखते सब की लाश बिचा कर चला गया छोटे मलिक शायद आपके पिता जी इस दुनिया में नहीं रहे गर्दन कट गई, जिन्दा रहेंगे क्या? अतड़ियां कट गई, जिन्दा रहेंगे क्या? भाई, अब यहां रहना मुश्किल हो गया है जान प्यारी है तो यहां से भागना पड़ेगा इस गाउं में वो दुबारा जरूर आएंगे मैं किसका बेटा हूँ, यह मैं उन्हें बताऊंगा यह मत भूलो कि यह गाउं हमारा है हम उनका इंतजार करेंगे क्या है? क्या है यह बेटा? हम किस दिशा में जा रहे हैं? आवाम की फिक्र है, पर तुम्हें परिवार की फिक्र नहीं तुम्हारे दादा, तुम्हारे पिता, तुम्हारे भाईया और आज तुम्हारी पत्नी कितनी लाशों का बोज उठाएगा ये घर तुम्हारा अपना बेटा, तुम्हारा अपना खून भी आज खौफना खून की होली खेल कर आया है जब में इस घर में ब्याह कर आई थी तो कभी सोचा भी नहीं था कि ऐसा दिन देखना पड़ेगा अब तुम अपने बेटे को देखो इतनी छोटी उम्र में तुम्हारे रास्ते पर चलकर लाशे बिछा दी इसने एक सवाल खाये जा रहा है मुझे क्या हम इसे सही भुविश्य दे रहे हैं बगवान के लिए इसे मौत के तांडव से दूर भेज दो मा जी ये लड़का आज आपके सामने एक सवाल है लेकिन मुझे इनसाफ का देवता लग रहा है हर मुसीबत का सामना करने वाला एक शेर इस घर में पैदा हुआ है अभी तक इस घर में लीडर पैदा हुए है रूलर पैदा हुए है लेकिन फर्स टाइम इतिहास को रचने वाला पैदा हुआ है और वो है ये लेजे इसमें जो राह चुनी है ये उसी राह पे चलेगा जितेंद्र अपने साथ की हुई बेज़दी की आग में चल रहा था तर प्लीज प्लीज सर अब हमारे साथ ऐसा जुन मत कीजिए देश चुड़ कर तुम सब विदेश आते हो ताकि मन चाहाँ जौब मिल सके कभी सोचा है तुमने तुम्हारे यहां रहने और खाने पीने का खरचा कान उठा रहा है प्यार से मानो तो ठीक वरना धंदा करवाने हमें और भी बहुत से तरीके आते हैं याद रखना हम आपकी रिस्पॉंसब्लिटी है सर तुम जब तक विक्ती नहीं हो तब तक तुम मेरी रिस्पॉंसब्लिटी हो अगर ऐसे ही नखरे दिखाती रही तो कौन खरीदेगा तुझे यहां तुम्हें बचाने वाला कोई नहीं है सुहल आई बागो रशीद क्या हुआ तुझे खत्रा क्या बख्वास कर रहे हो खत्रे को किससे खत्रा हो सकता है वह बताने का वक्त नहीं है बाग जा बाग जा क्यों नहीं हो नहीं है तूबय में नौकरी दिलवाने का बादा करके लोगों को रंगीन सपने दिखाते हो और लोगों को यहाँ पर लाने के बाद उसे जिस्म फरोशी का धंदा करवाते हो और जो लोग इंकार करते होंने मारकर रोड़ पर फैंक देते हो तुझ जैसे दरिंदों की वज़े से आज कई बेकुसूर लोग विदेशी जेलों में सड़ रहें ना अपने परिवार से मिल सकते हैं और ना ही हिंदुस्तान वापिस जा सकते हैं शाम होने से पहले पासपोर्ट इंडियन एंबेसी पहुंच जाने चाहिए पूरी इज़त के साथ इने इंडिया वापिस भिजवाओ वरना याद रहे अपनी जान की परवा किये बना तुम्हारा ऐसे दरिंदे से लड़ना मुझे अच्छा लगा कीप इट आप अब चले क्यों प्यारे इतनी बड़ी खुश्खवरी की बात थी और तुमने बताने मुझे इतनी देर कर दी पूजा कंप्लीट नहीं हुए इसलिए लेट हो गया अधाउ लैप टॉप मुझे दो कि अलेली का फोन है भई साले का फोन है इस और बहुत दिनों बात पून किया है इंट्रनेट कर देता हूं सब बात करने उसे जनम दिन मुबारक हो क्रिष्णा था था यह बहुत पसंद आ गई है वो भी मुझे बहुत पसंद करती है बस आपकी यहां का इंतजार है वैसे वो हिंदुस्तानी तो है ना पक्की हिंदुस्तानी है उसका चाल चलन हमारी सभेता अरे बिल्कुल परफेक्ट है पैदा यहीं हुई है लेकिन संस्कार हमारे जैसे ही है और पूजापाट करती है कि नहीं शनीवार के दिन डे नाइट यहीं काम करती है तो उसके साथ वहां क्या कर रहा है यहां देकर आना हमारी परंपरा की अनुसार लड़के वाले पहले लड़की देखने जाते हैं सौरी बेटा हम सब वहां पहुंच जाएंगे टिकेट भिजवा दो हाँ ठीक है दादीमा एक अफते के अंदर सबको बुला लेता हूं एक अफता इतना लिए एक अफता बहुत दूर है कम से कम फोटो तो भेज दो हमें उन्हें देखना है मामा फोटो भेजिए ना मामा घरको कि अखता दूर कि आखता है तो वह इद कैसा सबस्क्राणा को वाँ इस विए थिए है काहिए थिए यह थेच्छर मामा यह शी मेरी सेक्सी नो एःे खते पाकर दिशनल सौतित्युल्स्वाट्ष सब्स्वाट्री सर्चर्णा इस वर दूबलेड तगे टिकेत्ट श में है गुरुजी हेलो मैं इस वक्त तुमसे लोकेशन के बारे में नहीं पूछ रहा हूं जिसकी फैमिली इतनी कल्चर्ड हो उसकी शादी हिंदुस्तान में नहां नो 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 देश का आयोडीन नमक खाया है इस मलिक ने गद्दारी बिलकुल नहीं करेगा गुरुजी इदर हो या उदर हो शादी आखिर शादी ही होती है कैसे हो सकता है क्रश्णा वहां बारात मंडप फेरे और रस्म का सिंदूर और यहां पर रोटी बोटी कीमा और त तु अपनी संस्कृति को छोड़ देगा हाई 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 क्रिश्णा और पता है क्या ग्रैंट पार्टी अरेंज की है मैंने दूसरी कांट्री से भी मेरे रेल्टिव आ रहे हैं तुम्हारी पार्ली का बारी है तो लोग यहां नहीं आ रहे हम लोग ही वहां जा रहे है तो क्या मैरेज यहां नहीं होगी इंडिया में होगी येस मैंने ही फिक्स किया है तुम पादल हो गया हां बुझ्जे खूसट कहिंके बीनासी इंके बफेलों अथी है माफ कर दिए तुम्हारे गुरुजी के साथ बत्तमीजी किये जा रही और तुम जीब दिखा रहे हो क गोचु है क्रिश्णा तुम्हें इसकी गाली सुनने की आदत बढ़ गई है क्या शादी के मंडप में अगर इन्होंने इसी भाषा का इस्तेमाल किया तो क्या होगा यह नादान है जाने दीजे ना गुरुजी क्या जाने दूमें समझ क्या रखा इसने लड़किया आप से नहाया जाता है और वहां फेरे के बाद बारातियों को उच्जट से बिठाकर खाना खिला जाता है उसी संस्कृति को बचाने के लिए मैंने ऐसा किया तो स्नेहा गुरुजी तुम्हारे भले की बात कर रहे हैं हुम हुम है ओके यहां पर तो ओके कह दिया लेकिन व कर दो कि भी आंटा की बाद करना की और जांखास नहीं कुलैंबो सब कैसे हो और क्यों भई मुख्या कैसे हो तुम कितनी ताजा ताजा मचलिया सजा के रखिए हां वैसे कहते हैं कि दरिया हमेशा खजाना नहीं उगलता है उसके लिए जाल बिशाना पड़ता है इसलिए अपला काम समल के किया करो मौत तो एक दिन सभी को आनी है लेकिन आपके यहाने का मकसद अरे तुम लोगों के खातेर पूरी दिल्ली मश्यत्रंज के विशाथ बिशार के मैंने मिनिस्टर साब खुद मिलने आया है नमस्ते भाय साथ नमस्ते सिर्फ आप लोगों की भलाई के लिए काम करते करते मैं आ आप लोगों की प्यार की वज़े से आज इस राजजी का मिनिस्टर बन पाया हूँ आप लोग खुश्च तो है ना अरे तुम लोग नहीं समझ पाओगे राजनीती का पार्ट पढ़ाते पढ़ाते तुम लोग बहुत वक्त लग जाएगा इसलिए कोड में जाकर तुमको कहना है कि जीतेंद्र का इस केस से कोई लेना देना नहीं है बस इतना जाही काम कर दो उसके बाद कोई तकलिव नही अगर वो लीगली आज़ाद हो जाता है तो इसमें तुरहरा क्या जाता है थो इन जैसे धोखे बाजों के लिए तुने अपना थूख बरबाद किया अरे ये लोग तो हमारे थूख के लाइक भी नहीं है ये केस किसी भी सूरत में वापस नहीं लिया जाएगा है है जाए है जो सब अपना काम करो देंपी को साथ में लाकर केस वापस लेने को कहता है कर दो अब जीतेंद्र तुम यहां क्यों आए मामला सुलज आता ही अब तुमने क्या कर दिया तुम ही ने कहा था नो कि सेंटर से मिनिस्टर को बुलाओ मैं कॉंप्रमाइज करवा दूंगा इसलिए एक चांस दिया यहां यही होने वाला है मैं पहले ही जानता था देखो अड्रल्ण मैं यहां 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 यह हो पर्णार करोवार अ दिया है मैं जीत वád Limited पुम बुम बुम northवाबने को, है जो ओूब बुमिया ay यहां उड़ का twisted धन परद्ल्णा है वड्रे एा है वाल्र शुम बुम सब्सक्राइब कि पॉलिटिक्स में यह सब कौमन है मैं समझ सकता हूं सर लाशे समंदर में टूप जाएंगे कोई सबूत नहीं बचेगा गट कि मैंने सब को मार दिया कोई शेक नहीं लेकिन वो अगर अगर जो जो फिनिश हैं तुम लोगों ने गिफ्ट खरीदने का जो प्रोग्राम बनाया है इसका बिल देखके में उपर ही चला जाओं इस लड़की से जुड़ा हुआ है यह तुम्हारे घरवालों को बताना है इसलिए देशी मसाले में मिक्स करके उन लोगों के सामने पेश करना है मैं सिर्फ अपना फर्ज निभाओंगा कोशिश करूँगा जितना मेरे हाथ में है आगे तुम जानो ये जाने और परिवार मुझे हर वक्त गाली का तौफा देने वाली लड़की आज मुझे फूल बरसा रही है वड़ों को सम्मान देना तो हमारे देश की प्रता है यह बताओगी मुझे आपको क्या इतना भी पता नहीं है इंडिया से आगे है देखो बेटी नासा वालों ने रॉकेट भेज़ा सम्मान की उम्र इतनी छोटी होती है क्या स्नेहा गुरुजी से फिर बत्तमीजी क्रिश्णा तुम्हारा रियक्शन बहुत लेट आता है थोड़े पहले आ जाती तो अवा कर रुख देखकर छत्री पकड़ना मैंने आप ही से सीखाए गुरुजी जो गुरु सीखाएगा वही चेला सीखागा ओहो करेक्ट है वैसे इसे कितनी लेंग्वेज मालूम है यह एर उस्टेस है ना इसे बहुत सी लेंग्वेजिस आती है ओह मदर लेंग्वेज को अधर लेंग्वेज से डॉमिनेट कर दिया है इसने क्रिश्णा एक काम करते हैं इसकी भाशा से हमारी और तुम्हारी भाशा तो सत्यानाश हो रही है तो इससे बचने के लिए मैं तुम्हारे कान में यह रूई के गोले ठूच देता हूं क्रिश्णा यह मुसीभत का पिटारा तुम्हारे गुरू कैसे बन गए जयला हुआ क्रिश्णा तुम तो बच गए लेकिन इसकी गालि तू जहां भी जाएगा मौत तेरा पिछा नहीं छोड़ेगी यह वाइसेक मेरा हिलागा है मेरी इजासत के बिना यहां परिंदा पे पर नहीं मार सकता मैं मौत का सोधागर हूं हुआ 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 इसे नस्दीक के हॉस्पिटल ले जाओ सेया तुम जा के गाड़ी में बैच जाओ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तुम है है ब की डोлоök और अएर फखुल है बाजाओ वाट कि न sewer गट खार दार्म है कालन प्टो है है कर दो कर दो गाड़ी पीछे ले लो सड़क के बीच ओ बीच मार रहा है मुझे अपना पता दे तेरे घर में कुछ के मारता हूँ मेरे अंदर एक बुरी आदत है इस्जत देने वाले को जिन्देगी और आखे दिखाने वाले को मौत देता हूँ चाकू दिखाकर कान भटने जैसी आवाज में बात करने वाले को देखकर मेरा दिमाग सटक जाता है यहाँ यहाँ प्रेटा यादा तुम भासकर हो तुमने पैचान लिया बेटा तुम्हारा यहाँ ठेरना ठीक नहीं है यहां से चले जाओ यहां मत रुको फिकर मत कीजिए मुझे कुछ नहीं होगा यह बताईए आपके यहां सब कैसे हमारे कृष्णरा राव आनन सब ठीक ठाक है ना हाँ यहां सब लोग ठीक ठाक है गुरुआयr किरात को राघोजी की बेटी की शादी है तुम वहाँ पर आओगे तो उनको बहुत अच्छा लगया अच्छा उनकी बेटी की शादी है उनसे कहना कि मैं जरूर आओ ठीक है बेटा बेटा काफी वक्त जाया हो गया टायर फट गया है तुम बोलो तो रिप्यार करते हैं अच्छी बात है यह गुरू जी कहा चले गए तुमने जो कर्तब दिखाया उससे उड़कर वो यहां खिर पड़े क्रिश्ण ऐसा एक्स्ट्रा लगिज तुमें पसंद है क्या इसे यहीं पर भड़ी रहने दो वक्त आने पर उपर पहुंच जाएगा बैचारे उम्रत अराज है कहां सोएंगे कोई दूसरा ओप्शन बताओ ना श्यू पॉलिश कर ये स्टेशन भेजते हैं क्या तुम्हारा कोई अपना होता तो तुम यहीं करती गया चलो तीसरा ओप्शन बताओ मेरा चेला मेरे बारे में कितने ओप्शन सोच रहा है कहीं से चौब लाकर इसके ठुक्रे ठुक्रे करके खुटों को खिला देते हैं अरे फिंगर प्रिंट से हम पर केस हो गया तो तो जाकर गलफ्स ले लो कोई सब्सक्राइब यह आइडिया तो बहुत ही अच्छा है गुरुजी आप कब जागे बिल्कुल सही वक्त पर राम नाम सत्यह कहकर शमचान ले जाने का इरादा है क्या तु भी वक्त के साथ रंग बदलता है काड़ी तो फ़िवार्ट है कियो पता कौन हमारा दोस्त है कौन दुश्मन बहतर इन बातों को हम राजी रखे सर कौन है वो पूरी पुलिस फोर्स लगा दी है उसे ठूंडने के लिए वो बचके ने निकल सकता जैसे हमारे शिकंजे में आएगा हम आपको सौब देंगे किसी ने पैसे जमान ही करवाए ट्रीटमेंट जल्द ही शुरू करना होगा बीपी भी काफी लो है पैसे मिल जाएंगे मेरा बेटा सही सलामा थे इसलिए अब तक मेरा बीपी कंट्रोल में है वरना जानते हो क्या होता अपनी गाड़ी में वो अकेला था वो मिल जाएगा हमें उसे एक से मैलका कोई ठीका न उसे ढूंड रहे हैं सर वो वाइस एक से बाहर नहीं निकलना चाहिए सर देखते ही उडाद उसे यहां बुलाने की क्या वज़ा है दादिमा मैं आपको दुख नहीं पहुचाना चाहता मेरी खाईश है कि मेरी शादी हमारे पुष्टैनी घर में इसके परिवार से बात करने के बाद ही मैंने ये कदम उठाया शादी यहां पर होगी तो हमारी परंपरा कायम रहेगी हम सबकी भी तो यहीं इच्छा है ना और वैसे भी साले साब जो बात कहने वो गलत भी तो नहीं है ठीक है बेटा शादी होने तक मुझसे पूछे बिना तुम कोई भी काम अपनी मर्ची से नहीं करोगे सीता राम जैसी छोड़ी है तुम्हारी डायलाउग तो पुराना है लेकिन आज भी लाख टकिका है आपकी तारीफ मैं हूँ डील मलिक गुरू आफ क्रिश्ना दस मीटर में खत्म हो गए गुरू कैसे बने गुरू को आप मीटर से मत ना पिये मैटर देज़े आप लोगों को देखकर ऐसा लगता है जैसे आप लोग अभी अभी दुबई से आए हाँ तो वक्त आ गया है मेरा जलवा दिखाने का मेरे दिये हुए ड्रेस को पहननी के बाद आप बच्चों में निखार आएगा माइडियर फैमिली मेंबर्स एवरी मोमेंट शुड़ बिया मेमरी हर अच्छे बुरे दिन अक्सर दिमाग में स्टोर होकर रहते यह मलीक इसे शादी के लिए लंडन से उठा कर यहां क्यों लाया यही सोच रहे होंगे आप मेरे दिल में मेरे ख्यालों में सबसे पहला शक्स यह था मैं येस माइफ्रेंड टेक दिस ओपन ओपन इठ यार क्या यह नाइटी यह किसी को दे नहीं है क्या नौ आपके नहीं है समझ में नहीं आया ना आपको आपको वाइन बॉटल या शेविंग पैक देता तो वाइन पी जाते या किट से दाड़ी बनाते लेकिन इसे आप बहुत ही संभाल कर रखेंगे जब भी आप इसे देखेंगे तो मेरी याद आपको आती रहेंगी मैं इनका क्या करूंगी मैं जानता था आप यही सवाल करेंगे आपको लिप्स्टिक नेल पॉलिश या कुछ और देता तो इस्तिमाल कर लेती लिकिन इसे ना तो आप इस्तिमाल कर पाएंगे न भेख पाएंगी जब भी इस चीज़ पर आपकी नजर पड़ेगी तो इस डिल मलिक की आपको याद आएगी यह क्या है टीशट है और क्या तुम्हें दिख नहीं रहा इट नहीं होगा मुझे मैं तुम्हें चॉकलेट या आइसक्रीम लाकर देता तो तुम और भी फूल जाते सुनो टीवी और किताबों में ही नहीं इस मलिक की कही हुई बातों में भी बहुत मोटिवेशन है जब भी तुम्हें इस टीशट को पहनोगी यह तुम्हें टाइट होगा तुम्हें याद आएगा कि तुम हापी हो फिर दुबला होना चाहोगी लड़कियों को फिट लड़के पसंद आते हैं हवा का गुबारा नहीं टेक इट फिल करो कि तुम सिलिम हो गये हो दो सो ग्राम वजन उसी वक्त कम हो जाएगा इस लाइक योगा हाई अंकल हेलो गुड कल्चर एक भारतिये ही गुड कल्चर की वैलू जान सकता है क्या है ये काड़ा अंकल क्या कहा कॉफी क्यों नहीं लाई हम सब भी हमेशा सुबह सुबह कॉफी पीते थे आंकल आपसे थ्रिल का मतलब समझे इसलिए काड़ा ले आए तुमुझे थ्रिल दे रही हो हाँ अंकल फिल दे थ्रिल हाई आंटी क्या बात है क्या है आज गर्मा गर्म एक ही दोसा यह क्या है मुझे कहने के वज़ाए हाथ ही जला दिया खिल है जी अच्छे खाने को पहले फिल दो कीजिए यहां तो मेरे कॉंसेप्ट का सब पर गलत असर हो रहा है मामी अरे जिंगल बिल यहां स्विविंग पूल है क्या लेकिन घर के पीछे कुवा है ओ विलेज स्विमिंग पूल आई लाइक इट ब्रो चलो बताओ कहां है कुवा कितना गहरा है आप खुद ही कुवे में कूच जाए ना आपको गहराए का पता खुद बखुद हो जाएगा पॉडी के साथ ब्रें में भी भूसा बराए क्या यह चरबी क्यू पाल रखी है स्विमिंग करके कम कर सकते हो तो फिर आप मुझे स्विमिंग सिखाए ना अंकल वाट डू यू मीन वालें ठोने की क्या जरुवत थी हिप्पोपोटोमस अंकल का है बेटा अंकल मुझे कुवे में तयरना सिखा रहे हैं यह क्या कर रहे है गुरुजी आपकी वज़े से पूरा पानी खराब हो गया नहाने के लिए को इस तरह कुवे में छलांग नगाता है क्या अरे मैंने कहां लगाई थी उस बुल्डोजर ने मुझे यहां रखेल दिया मुझे यहां किसी भी तरह से प्लीज निकाल लो खुए में मचलियों को मार दिया और खुद जिंदा बच गया मैं बच गया इसके लिए कितनी खुश है यह क्रिश्णा मैंने सही कहना बेटी मुझे से इतना प्यार जो करती हो वैसे अंकल से हम लोग भी बहुत कुछ सीखना चाहते हैं जैसे कि योगा और कराटे इसमें क क्या समझ रखा आप लोगोंने क्या यह जो करने जरा आते हैं एक जमाने में पूरी मुंबई का माफिया इनके पॉकेट में रहता था फिर इन्होंने भाईगीरी छोड़कर रिक्षा चलाना शुरू कर दिया अभी रिक्षा का भाड़ा बढ़ गया इसलिए यह बहुत मशूर सलाकार बन चुके हैं क्या कहां मैं भाईगीरी छोड़ दिया इसका मतलब यह नहीं कि यह कुछ नहीं कर सकते यह बहुत कुछ उखार सकते हैं कि अब अब करें इतना खतरनाक फ्रेश बैट जाने बिना हम लोगों ने आपकी बिज़त दीकी अगर आप मुझसे सच पूछे तो आप एक हीरो है यह तो ने क्या कह दिये चले कैसे कैसे करेक्टर बना दी है मैं ज्यादा बोल गया तो आप लीपापोती कर लो ने घरवाले वाइलेंट होते जा रहे हैं इस बार इस तरह से आय मत कर मुझे तेरे घरवालों से डर लगने लगा है का फस गया आपकी मामा जी ने उस ठकलू कौन फिर से करें क्या खाते हो किसे मारेंगे इस पर क्या करेंगे इसे खौंप देतेैं और यह पार का पेसला हो जाएगा वह लेकृइड शम्यन How about नहीं हो तो श्रॉब ने इंकितों बहले-बहले चेहरों के पीछे इप्छे इपना बच बोलता है कितना अच्छा दिल है इसका जुब-जुब मेरे लाड वैसे वो इस ही कि लायक है काट डाल उसे यह नहीं तो हला करना चाहता है तरपा कर मात मारो एक ही राम में खास्म कर दोख पुलिस के हर सवाल खुद ही बचानी होगी अलो गुरुजी आ जाईए ब्रेकफस्ट तयार है लेकिन कहा मैं तुम्हारे आसपास नहीं दुबाई के फ्लाइट में हूँ ऐसा क्या हो गया गुरुजी वो क्या है तुम्हारी फैमली मुझे टेरिफाइंग लगी कृष्णा मुझे कुछ और दि और बात की साब हुमारे नमस्ते अच्छी बात है मैं भूत पूरु कलेकटर भी रह चुका हूँ मेरी बेटी ने बिना मुझसे पूछे आपके बेटे से शादी तैक कर ली सौरी राग मैं समझाती हूँ बेटी आज इस घर में जो खुशियां है उसकी वज़े आपकी बे अब बेटी की पसंद में मुझे क्या अतराज होगा आने वाली बारा तरीक का शुब महुरत है उसी तिन इनकी शादी तैकर देते हैं जैसी आपकी मर्जी वरह लक्षमी नर्सिमा स्वामी हमारे कुल देवता है दुला दुलन का शादी से पहले उनसे आशिर्वाद लेना हमारी परमपरा रही है उसके बाद ही शादी संपन्न होगी बिल्कुल माजी आपकी हर बात मेरे सारा आखो पर हम चलते हैं अरी यह क्या यहां तरकाय और आप दुले से नहीं मिलना चाहेंगे दामाजी क्रिश्णा को बुलाओ तो क्रिश्णा नमस्ते जी नमस्ते कैसे आप आप बात कीजिए मैं चाविज बाता हूं तुमने जितेंदर के लड़के को क्यों मारा वो किसी घरीब की जान लेना चाहता था इसलिए एक शैतान को ललका रहा है तुमने उसके खिलाफ गवाही देने वाले चार लोगों को उसने बोरी में को बंदवा कर समुद्र में प्हेकवा दियाता है और आज तक उसकी गुनाह को कोई साबित नहीं कर पाया इतना ही क्यों पूरी सरकार उसके आगे लाचार है यानि कौन कुछ नहीं कर पाएगा तुम जानते हो तुमने जिस इंसान को बचाया है वो भी कुछ दिनों कहीं अ तो शेले नहीं साब आएग्षास वर्वश्व थोटे आएग्षास रागरव जी नहीं करेंगत पासे मार्व नाया है और तुम चीक रहे हूं मैं ठीक हूं यह हमारे राघव जी है छोटे मालिक आप इस शादी में आये हमें बहुत खुशी है इसे आशिरवाद दीजिए नमस्ते मालिक विश्यू अपिर के लडगे को अपने अच्छा सबग शिखा ऐसा मारा के सीधा होस्पिटल पहुचा दिया कैसी बातें कर रहे हो तुं छोटे मालिक यह मेम साब को होना है यह मेरी होने वाली पत्नी है तो आज पार्टी में रॉनक भी खेर दीजे मालिक आपके साथ हम लोग भी डांस कर लेंगे सॉरी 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 माप किर गे वह मेले इसी हॉस्पिटल में अड्मिट है आज बटाया यह लोगा यह लोगा दिल्क साथ कि यहांद माले ज़िसे इसका साथ प्लाइब इस फिर सितमे़ भूपावशांग मेले कृपार अश्या कर दो क्राइब इस अविए सर्व क्या है चुप कैसे कदम उठाने में ही समझता रही हैं वो क्यों दुश्मन से बदला लेने के लिए केस को दबना होगा आपके बेटे ने पश्चाताप में आकर सुसाइड कर लिया है ऐसा केस में तर्च करूँगा पश्चाताप मेरे घर में बताई उसे कब मारना है सर क्या डॉकियाट की हाथसे के बाद सिगनल की वारदात का वो फुटेज और हॉस्पिटल की वारदात का फुटेज दोनों मै कि आपने जो दिन बताया है पंचांग के अनुसार वो सर्वस्ट्रेश्ट मूरत है हम ये विवा उसी दिन रखते हैं अच्छी बात है आतो समधी जी आपको इतरास तो नहीं अतरास तो नहीं है लेकिन जैसे ही सोचता हूं कि मेरी बेटी दूर जा रही है तो मुझे तकलीफ होती है अगर आप इजाजत दे तो मैं अपनी बेटी के साथ कुछ पल बिताना चाहता हूं ओहो इसमें इजाजत की क्या जरूरत है आप तो शर्मिन्दा कर रहे हैं जियल सावा है धीरे जाखिये यह क्या है जितेंद्र नए सीम को मुबारक बात देकर मेरे गले लगने के समय में इस तरह का हादसा हो गया तुम भेस में शामेर यह क्या कह रहे हो मुझपर शक कर रहे हो देखो मुझपर ऐसा बेबुनियाद इलजाम मत लगाओ जीतेंद्र कि छोटू के कातिल का पता लग गया है सर अब कि आप इस तू कर जा रहा है आप इतने टेंज क्यों है यह शादी नहीं होगी बेटा क्या क्या रहे डाट क्रिश्णा ने जीतेंद्र के लड़के को मारा है यह एक मामूली सी बात है क्रिश्णा ने उसे मौत के घाट उतार दिया है ऐसा नहीं हो सकता आइनो अबाउट हिम नो आर्ग्यूमेंट्स यह शादी नहीं हो सकती बेटी स्नेहा स्नेहा यह वही है जो सिगनल पर उससे बात कर रहा था इसकी लड़की के शादी में वो यहां आया था सर छोटे का खून होने से कुछ दिर पहले उसे यहीं देखा गया था सर कहा है वो? कहा है वो? कहा है वो? कहां है वो यादा यहां क्या हो रहा है यह लड़की कौन है बेटी तुम्हां से चलिए जाओ कहां है वो बेटी यहां मत रुको कौन है वो मैं पहले प्रोपोस मैं नहीं किया था अब हफिकत यहीं है कि प्रियाय के मामले में आप सब कुछ हार बैटे हो आपकुल आपने जीजा की ताइम पर पहुंचना है लड़की वाले पहुंचे के नहीं जरा पूछो हुँ वाहाँ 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 व्राइब व्राइब! प्रद सुआ है! प्ररेभ्रेो utilizar सिर्षे acquireं फ्ररेभ्रे फर्ट अार अार्र… करत शिक हाल झाह हाथ को नगू झालू हल जर एत बा कि लुए करेंग और बिग्गागा कुछरर थनOOOO एोतर न एक spicesता ! है एशर एशर कर दो च चृट कर दो भी पार not उटक कर दो रbeखाした 팔ग thyroid शो पिर सिस्ल इस रा कि कर दो रेट के पिर गह racing और हल कर दो जो ऑो आप दो क्रिष्णा जो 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 मजद पुरा हो गया अब जाकर सीम को मुभारकबाद दो ये वत उनके सामने रखते ना मेरी प्यास पुछी नहीं है कोई भी जिन्दा नहीं रहना चाहिए सब की लाश यहीं रोड पे पिछा दो मेरे छोट को मारने वाले के परिवार में कोई ना बचे इन सब की चिता एक साथ देखनी है मुझे आप लोग घबरा क्यों रहे हैं धरती भाड़ कर शेर निकलाया है अब हर एक के साथ इंसाफ होगा हिम्मत मर्दा तो मदद खुदा क्या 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 आस्मान में रहो चाहे पाताल में तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ूंगा किसी का एक बाल भी बाका हुआ तो दूसरे बेटे की तरह तीसरा भी जिन्दा नहीं बचेगा मैं हमेशा गुम्नामी के अंधेरे में खोया रहता हूँ लेकिन इंसाफ के लिए अपनी जान की परवा ना करते हूँ सबसे आगे खड़ा रहता हूँ और जब मैं आगे आता हूँ तो इमोशन्स नहीं चलते, फिलिंग्स नहीं चलती, कैलकुलेशन नहीं चलता, मैनिपलेशन नहीं चलता समझा देना उसको, सेंट्रल में हो या स्टेट में, रूलिंग में हो या उपोजिशन में, देश में हो या विदेश में, जुर्म के खिलाफ मुझे ही पाएगा Once I step in, history repeats ये जो इन दो परिवारों के दुश्मनी है, वर्षों पहले तुम्हारे दादा जी के जमाने से ही शुरू ही थी बेटा इन में से जो भी कोई एक जीत के करीब पहुचता है, तो दूसरी तरफ चिता जलती है पता है पहले वाले को तो हॉस्पिटल में और दूसरे वाले को हमारे साम में बेरहमी से मारने वाला तुम्हारे पिता का दुश्मन है वो किसी को नहीं छोड़ने वाला हा चिता को देखकर हम डरने वालों में से नहीं है, वही डर कमजोरी के निशानी है और उसके फैमिली का खात्मा कैसे करता हूँ देखो तुम क्या कर लोगे तुमसे कहीं ज़्यादा बापदूरों को वो मौत के घाट उतार चुका है मौत का सौधा गर है वो तुम्हारे दादा जी को अपने बच्पन में ही मौत के घाट उतार चुका है उसका अस्ता कोई कुछ नी बिगाड़ पाया उसका एतिहास इतना खौफ ना कहे कि मैं तुम्हें क्या बताऊ राजनीती ने अपनी पावर बढ़ाने के लिए तुम्हारे पिताजी ने बहुत कोशिश की अपनी पूरी ताकत लगा कर वो अपने भाई को MLA बनाना चाहते थे ये बास सच है कि मैं आपके सपोर्ट से MLA का सीट जीत पाया था लेकिन आपके भाई लोग इसका गलत फैदा उठा रहे हैं ये अच्छी बात नहीं है नसर्थ इस बार अपनी कोशिश से मैं सिर्फ चार टिकेट ही कनफर्म कर पाया और टिकेट नहीं मिल पाई कुछ है मिले हमारा सपोर्ट नहीं कर रहे हैं सर्थ आखरी वक्त में हमारे पीट में छुरग हो पाहें आप सब चाहें पीजिए बच्पन से यही सुनता हां रहा हूं अब जैन प्रॉब्लम है इकट के लिए मैरे पिताजी ने करोड़ों रुपे खर्च किये अब सब लोग मतलब की बाते करते हैं इस बार भी वही प्रॉब्लम आ गया पापा लगता है हमारा पैसा वेस चाहेगा फसूर लूंगा दु कि पता है मैं क्या करूंगा अपना मतलब निकानले के लिए तुम जैसे कमीने लोग हमारा इस्तेमाल करते हैं अब अगर दूसरी लाश नहीं देखना चाहते हो तो मेरा कांग करो सानु मैं मेलेज को समझाएंगे सर आपका काम पूरा करेंगे सर मैं भी पूरी कोशिश इन्हें जाने दो भाई देखते हैं कौन कितने पानी में है पता चल जाएगा मात का तांडव देखना है तो बताओ या मेरे भाई को जिताओ रुके रुके बेटा इनसान सुखी रोटी खाकर भी किसी तरह जी लेता है और ओकी भलाई करने वाला ही सच्चा इनसान कहलाता है अपने स्वार्थ के लिए कोई रंग बदल ले वो गलत इंसान होता है याद रखना जो खुद तकलीफ जेलता है वही दूसरों की तकलीफ को समझ पाता है और यही कारण है कि यह सारे लोग मुझे अपना मानते हैं और मुझे यहां तक पहुंचाएं हैं मैं यूही नहीं इन लोगों का हम दर्द बनाओं इन पर कोई जुल्म नहीं होना चाहिए बेटा हाँ जैक कालीमा कि अ कि दोल्व झना घ्ट वे अ सर्टाएं कर फिल्ग एसक्या या कर दो कर दो कि कर दो को कि जरोत आया हम लोस्टाम नहीं जचाल आप बहsky को हने बेतू? कर देट। कर देए कर देए कार प्रृश यो अपाट बग्रांगी विंग characterizeει के तुमझे मेरेवा प्राइब करा चौ राट कर दोह करें एंगे फिरा प्राइब機 यार भाट अल्डार फैंगे इंगे सिर्टें कर दो कि आराब काम तरान भाले बग्मी अल्लाओ उड़ प्राइब क्यों दो अल्मी करें थे कर अब खुशी की धुन बजाओ अब खुशी की अब खुशी की की ले बाहा गुशी की इसने जो भी किया वह अखलत है इसे हमारी कस्टडी में दे दीजिए इसी को नहीं दोंगा प्रेश्च थिए अध्म आला माड़ी्टोन जोन度 मत्में मेर साथ मअरे इस मिलकांड तक मां!' सबाम मेरें और दुए और एंअमिन जाकतों सुन है सौखिन अगारी rod मुझे टच करता है वे फ्लूट चूहों के आगे बजाना शेर के आगे नहीं समझता क्या है लोग तुस्से डरते हैं क्या हाँ डरते हैं मेरी बादशाही ताकत से हिम्मत है दे तु मेरा सामना करके दिखाओ बादशाहत तो तुझे रिश्वत देकर भीक में मिलिये वो तो तेरे ब्लेड में है इनी ब्लडी फूल राजा माराजा पैदा हुए हमारे खांदान से और तुझ जैसे लोग हमारे याँ जूटे बरतंत होते थे तेरी जबान तेरे हद से जादा बढ़ती जा रही है मेरी स तनक कभी कबार होती है लेकिन मेरे अंदर 2400 घंटे रहती है तो अपनी लिमिट से एक इंच भी आगे बढ़ा तो यहीं कड़ जाएगा फिर मुझे कोई नहीं रोक पाएगा तेरी की दड़ भवकी से में डरने वाला नहीं हूं भई तू अकेला आया हो तो तो माफ कर दे मार आप जोड़ता हूं फिस्टम के रिस्पेक्ट कर रहा हूं इसलिए अब तक शांत हो आप इसे ले जाते हैं कि इसकी कानिया खत्म करो सर प्लीज आपके खिलाब सबूत भीले है सर आपको हमारे साथ चलना ही होगा कमीने मेरे जिल से लोटते ही तेरी जिन्दगी खत्म हो जाएगी तेरे गड़ा फाड़ने से मैं डर जाऊंगा या करेश्वाई में मत रहे शूटर हूं खोपड़ी खोलके रख दूगा तेर दोंट चैलेंज में जाना भोग मार आप अच्छे रहेंगे तो सोसाइटी अच्छी रहेगी पानून सही रहेगा तो सिस्टम सही रहेगा मेरा तो एक ही उसूल है नो बॉस कि अज़ेश्वाएं अच्छे आपके बगेर घर भी कितना उदास लग रहा था अगली बार हमें छोड़के मत जाना भी आप उस बारे में बाद में बात करेंगे अभी तुम जा जाओ नहीं पर दामाद जी कृष्णा वहां क्यों गया हमने जो इस घर के नियम बनाये है क्या आप उससे वाकित नहीं है प्रिश्णा इसी वक्त यहां आओ अभी तुम जाओ कुछ भी हो ये शेर आपही के खांदान का है अपने ही खुन से इतनी नफरत क्यों कर रही है माजी मुझे अच्छी तरह पता है कि मैं क्या कर रही हूँ मुझे सलामत दीजिए वो किस राप पर चल रहा है पहले वो देखिए बंदूकों से खिलना इसके लिए आम बात है उसके पिता इस रंजिश में मारे गए लेकिन ये नहीं बदला जब तक ये पूरे परिवार की लाशे नहीं बिचा देगा तब तक इसे चैन नहीं पड़ेगा कोई जीए मरे इसे कोई फर्क नहीं पड़ता इसके लिए ना हमारे परिवार में और ना ही हमारे दिल में उसमें कुछ नहीं खोया है, खोया मैंने है, हर पल्टर लगता है, कोई भी दुश्मन हमारे घर के दर्वाजे पर आकर दस्तक ना दे दे आज मैं सब के सामने एक जरूरी बात कहना चाहती हूँ, अगर आज के बाद इसकी वचा से मेरे परिवार पर आच आई, तो मैं अपनी जान दे दूँगी बड़े मालिक, यह आपके अपने बड़े हैं अगरे मालिक, यह अगरे मालिक, आपने खाना खाया नहीं खाया मालिक, देर हो गई है, खाना खा लीजे, और मालिक आप हूं हूं मेलीसा ताय? दिरगायो श्वान भावा यह सब क्या है? आप भूल गए आज आपका जनम दिन है हाबी बादे मामा जी बागी सबी ने खाना खा लिया? पता नहीं यह दिन दोबारा आएगा यह नहीं ऐसा क्यों कह रहे हैं? दो बार मौत आकर मुझे चू कर चली गई तीसरी बार पता नहीं अंजाम क्या होगा? खुशियां कभी कायम नहीं रहती माना की खुशियां दो पल के लिए रहती हैं लेकिन उन्हीं दो पल में दो सदियों की जिन्दगी जी नहीं चाहिए ऐसा मेरा मानना है देखिये आज आपका जनम दिन है ऐसे उदास बंत रहे हैं मालिक मिनिस्टर साहब आपसे मिलने आये हैं और एमपी साहब भी आपसे मिलना चाहते हैं वो लालू उन्हें मैं वाहां खुद जाओंगा देखाने पाशुद लो वो आ गया मैं उन्हें लेकर आता हूं आप अंदर चाहिए जाहिए ना चाहिए शूरू जाओ शूरू जाओ चलो चलो की जंता अपनी खुशी का इजहार कुछ इसी तरह से चिला चिला के करती वैसे आपसे बात करने के लिए दिल्ली से मिनिस्टर साब आए वे हैं अगर आपके साथ उनकी डील पकी हो गई तो समझो चांदी ही चांदी तुमारी पोस्ट क्या है एंपी की ड्यूटी क्या होती है जंता की सेवा तो फिर दल्ले क्यों बने हुए हो यह तो मार रहे हैं वो मारेंगे नहीं तो क्या करेंगे उनकी हरकतें ऐसी हैं कि मार खाने ही पड़ेगी सुना अब मुझसे कुछ कहना चाहते हैं क्या बात थी बताईए तुमने एंपी पे हाथ क्यों उठाया उन्हें क्या आपने घर का नौकर समझ रखा है पिन पेंदे के लोटे पॉइंट बड़ा तुम्हारी मदद की जरुरत है हमें ना लूंगा न दूंगा नेक्स्ट मुझे ऐसा लगता है कि तुम नहीं जानते हो कि मैं कौन हो उतना वक्त नहीं है मेरे पास और तुम्हें जानना मेरे लिए जरूरी नहीं है नेक्स्ट रिस्क उठाड़े से डरते हो क्या डरता हो और मैं बचपन से ही अपना रास्ता खुद तै करता आया हो एक बार मैं ट्रेन को रोकने के लिए उसके सामने तोड़ पड़ा ट्रेन तेजी से आ रही थी उसमें भारी भीड थी दस इंच की दूरी पराकर वो रुक चुई इसे तुम क्या कऊगे प्रेस कऊंगा और क्यों गया जो ट्रेन तुमारे सामने यह वह कौने जानती हो मैं हूं अपनी तक्लीफ लेकर जो हाता ह। से मैं सीने से लगाता हूं अपने स्वार्त लेकर आता हुगा अपनी जूते की नोक पर रुगता पावर क्या यह जाने बिना तुम उससे बाते कर रहे ह। पावर? तेरा? तु तो बिना इड्रेस, बिना स्टैम का एक खाली लिफाफा है? और मैं तन्वार की नोक पर राज करने वारा पावर हूँ. तु है लॉट्री, मैं हूँ हिस्ट्री। तुम्हारी हिस्ट्री मेरी हिस्ट्री की आगे दो कौड़ी की भी नहीं है अगर मैंने एक स्विच भी दबा दिया ना हवा के जोगे की तरह ओड़ जाओगे अपने दिल की तसली के लिए जरा अपने उस फैन का स्विच आउन करके देख ले तुम्हें गायब करने की बात कर रहा है मेरा बाल तक नहीं हिलेगा लेकिन अगर मैंने तहार लगाई तो तेरा नामों ने शान मिट जाएगा मुझ में इश्वर की दी हुई शक्ती और लोगों का विश्वास है जो मेरे लिए जान तक देने को तयार है आजमा के देख मेरे एक इशारे पर तेरे ही पाल तू सड़क पर तेरा मजाग उड़ाएंगे हिस्ट्री रिपीट होती रहेगी आइल टेक इट ऐसे चालेंज उसी राज में जिस राज में मैं अभी हूँ उसी कुरसी पर बैठ कर जिस कुरसी पर भी बैठा हो जितेंद्र को तुम्हारी जगा बिठा कर ही दम लोगा पूरी ताकत लगाते असेम्बली के गेट तक नहीं पहुँच पाएगा तू बीपी का मरीज ज़्यादा चिल्ला मत हाट फेल हो जाएगा मैं आ गई क्या बात है इस वक्त तुम यहाँ मुझे नेन नहीं आ रही है आप मेरी साथ बीच पर खुमने चलेंगे क्या इस वक्त जाएंगे यहीं तो सही वक्त है बीच पर खुमने का प्लीज बान जाएए ना इंकार मत कीजिए प्लीज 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 अप्ली इतनी रात को बड़े मारे कहां जा रहे है रोमान्स करने तुम सोजाओ अब उस तरफ कैसे जाएंगे जम चलो मुझे उठाओ ऐसा लगता तुम मुझे प्रॉब्लम मिटा दोगी यकीन नहीं हो रहा कि प्रॉब्लम से आप घबरा रहे हैं मेरी खुआश है कि आज की रात हम ऐसे बिताए कि सिद्दगी भाहर ना भूले इंकार कर रहे हैं हाँ भाई साब जब पैदा करने वोले कोई तराज नहीं तो आप माना क्यों कर रहे हैं आखिर आप ऐसे कैसे कर सकते हैं ओ क्या है ना उसके कोक में फिर से लड़की है ऐसा डॉक्टर ने का है इसलिए गिरवाना चाहता हूँ लड़की है तो इसमें गलत क्या है भाई साब क्या मतलब है पहले मेहनत करो पैसे जुटाओ फिर उसकी शादी में सब लुटा दो इनका कहना भी गलत नहीं है लड़की तो परायाधन होती है और जब वो ससुराल जाती है तो वाप कंगाल हो जाता है सुनिया जी कोई भी फैसला लेने से पहले घर के बढ़ों से बात कर लेनी चाहिए बहन जी अभी तक तो इस घर में हमें लड़कियों की इस सूरत देखने को मिली है वो फैसला लेंगी आगे चलकर हमारे खांदान का नाम रोशन काउन करेगा अपने खांदान का नाम रोशन करने के लिए एक चीराग तो चाहिए न क्यों भाई साब मैं कुछ गलत कह रहा हूं क्या देखें और इस बार में लोग कल बात करेंगे भाई सब थोड़ा बार चलेंगे लेकिन मेरी बात तो सुनी वह पर में आप इंवेस्ट करने वाले तो अभी तक किया नहीं कि अ कि अ कि अ कि वो हमारे घर की बच्ची के साथ ऐसा जूम कैसे कर सकते हैं मैं उनसे बात करूंगी चलो लेकिन मुझे लगता नहीं उनसे बात करके कोई फायदा होगा है राजू सामान अंदर लेकिया अरे समहल के चलना कहीं फिसल गे तो क्या होगा हां स्तमस्य सासुमा सबकी तबियत ठीक है ना सबका चहरा इस तरह से उदास क्यों है ओहो आप लोग इस तरह से मुझे घूर करके को देख रहे हैं बड़ी साली साब को देखो वो भी नजर जुका कर खड़ी है हरे साडू साब आप इस तरह से उदास रहेंगे समझ नहीं आ रहा यह बदलाव कैसे है ठीक है भगवान का शुक्र है उसका दिल बदल गया बच्ची की जान बच गई है इसी खुशी में मैं मंदिर में दिया चला के आती हूं यह हुआ कैसे मामा जी अब कैसे है एक बार फिर से मुझे मामा कहके पुकारो मामा जी जाओ जाके खेलो बिटा ओके मामा जी तुमने मुझे पर हाथ के उठाया तुम कैसी हो ठीक तो हो ना बैन तुम बात बात पर इस तरह मुझे बार क्या आप तुझे टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं ऐसे दिनों में रोना नहीं चाहिए तेरा बड़ा भाई अभी सिंदा है अपनी जान देकर तेरी बेटी को बचाएगा रागव जी जी मालिक बैन की कोख में लड़की है इसलिए ये लोग अबोर्शन करवाना चाहते हैं ये बेवकुप भूल गया है कि औरत नहीं इसे जनम दिया और और नहीं इसे बाप बनाया मुझे इतराज नहीं तो आपको क्यों है मोझे इतराज है लेकिन वज़ए एक नवी सी जान का खोन करने की जाज़द तुझे कितने थी कैंत मांटने को एए तुम्हारा क्या जाता है हमारी बेटी है उसके साथ जो चाहे करेंगे तुम कौनों बूलने वाले लड़की को जन्म से पहले ही मार देना कौन सी बड़ी बात है लड़की कल हम पर बोज बनेगी तुम्हारा क्या जाएगा गाउं की इज़द बचाने के लिए ऐसा किया तो वो घलत नहीं है धर्म है ये धर्म एक लड़की एक मा की कोक में पल रही है उसे मारने वाले का सपोर्ट करना बिलकुल घलत बात है इसे लिए पीटा इसे आसू पोचने के लिए मा चाहिए बच्चे पैदा करने के लिए बीवी चाहिए प्राखी बंदवाने के लिए बेहन चाहिए पुम्हने फिरने के लिए कल फ्रेंट चाहिए लेकिन बारी जब बेटी की आती है तो नहीं चाहिए यह यह तेरा हिमायती है ना बुरे वक्त म यह साथ नहीं देगा, साथ देगी तेरी बेटी, ऐसा पाप करने के लिए इश्वर भी माफ नहीं करेगा तुझे, ना दुआ करता हूं कि मेरे घर में सिर्फ बेटियां हो, घर में बेटी पैदा होती है तो लॉस का कैलकुलेशन, बेटे के लिए प्रॉफिट का लड़कियों को हवस का सामान और घर की नौकरानी नहीं समधना चाहिए, उसे तो घर की देवी समधना चाहिए बिनास्त्री के ये संसार नहीं चलता, बिनास्त्री के कोई जन नहीं ले सकता बिनास्त्री के जिंदगी नहीं चलती, बिनास्त्री के उधार नहीं होता बिनास्त्री के ये संसार नहीं चलता, बिनास्त्री के कोई जन नहीं ले सकता बिनास्त्री के जिन्दगी नहीं चलती, बिनास्त्री के उधार नहीं होता इसलिए किसी भी मर्द को औरत जात पर जुल्म नहीं करना चाहिए और अगर वो ऐसा करेगा तो मैं उसे छोड़ूंगा नहीं I will show him the hell कर दो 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 क्या हुआ बेल करवाने की सारी कोशिश नाकाम हो गई सबने हाथ उठा लिए अब जेल से बाहर आने का इंतिजाम आपको ही करना होगा MP ने भी मना कर दिया वो भी पदल गया मुझे महरा बनाकर वो खुद दिल्ली चला गया तो फिर तुमने क्या सोचा है हमें बदला लेना है कि देखो बाई कितना भी महगा हो चलेगा लेकिन चीज प्यारी होनी चाहिए ताकि पहन करिए खूबसुरत लगे बड़े दिनों बाद शॉपिंग बेंग लिए झाल जाए अग्कल, तर वासे को लुट! तर वासे, पो बाहा! बाहा! Wकिटाव! ऑचाव! प्राव! मुझा बखवान बचा ले उसे का था बेल नहीं उपाये, की तेदमर का बेल हो गया है बाहर आ गया है वो, धृपी गेमपी को खबर कर दो की घर आ गया हूंगा सर्फ आपका बेल करवाने वाला अंदर है हमने इतने पैसे खर्च किया तो भी कुछ नहीं हुआ लेकिन उनकी एक आवाज ठाथ मेरे घर पर आकर मेरा नमक खा कर तो उसकी तारीफ कर रहा है मेरी बेज़ती करने वाले को मैं इसी वक्त दुनिया से उठा दूंगो है बाहर निकाल सर बेटर होगा क्या आप यह अंदर के ले जाए मेरा बेज़ता माइकाल मैंने तेरे बाप को मारा, तो कुछ नहीं कर पाया, तेरे छोटे भाई को मारा, तो कुछ नहीं कर पाया, तेरे घर के अंगन तक आ गया, कुछ नहीं कर पाया, क्या बोलता है, कुछ करने का दम है तुझ में, अगर है तो सामना कर, I'm waiting, मेरे भाईयों को मारने के बाद तु स सोच रहा है मुझे भी माँ डालेगा तेरे नर्क जाने की सड़क तैयार कर रहा हूं तो आज नहीं बचेगा रुच जाए दूया डर्वत तहन इसे तेरे सामने नहीं मारूँगा जा यहां से तेरी बीवी ने तेरी जान बचा ली इसद्ध की जिन्दगी जीएगा तभी तुझ सर उठा कर जी पाएगा स्वार्ती बनके जीएगा तो जिल्लत ही पाएगा कितनी औरतों को विद्वा बनाया कितने लोगों को ठगा तुने पुरे गाओं में देश्रत फेलाई तुझ जिसे को जीने का कोई हक नहीं है फिर भी तुझे आखरी माँका देता हूँ छे घंटे का वक्त है तेरे पास उसके अंदर इस गाओं को छोड़ दे वरना बचेगा नहीं तू किता है दो के अंया सब्सक्री को जोड़ थो गवा ब्राव्कमान कबयाए कि माली ये सब क्या हो गया अपके आखों में आशु क्यों है चलिए चलिए घर चलते हैं क्रिश्ना तुम्हें डर नहीं लगा जब भाई साथ में हो तो किस बात का डर दामाद जी हमारे लंडन जाने का इंतिजाम करो क्रिश्ना की पढ़ाई वहीं होगी और यह वहीं रहेगा इस देश्ट से और अपने बड़े बेटे से दूर चले जाएंगे मेरे लिए तुम लोगों की सुरक्षा सबसे एहम है वेंकर जी को फोन करके कहो कि सारे इंतिजाम करके रखे माजी मुझे कहा गया कि आपको सारी पसंद है मुझे नापसंद होते वें भी मैंने पहनी यहां खाने को कहा तो खाया भगवान के आगे अपना माधा टेकने को कहा वो भी किया लेकिन आप उनसे दूर जाने के लिए मत करिये माजी यह जुल मैं नहीं सहपाऊंगी क्योंकि मैं उनसे प्यार करती हूँ यह हो नहीं सकता लेकिन क्यों मैं अपनी मा की मौझूद्गी में ही शादी करूँगा तुम्हारे अलावा मेरी जिंदगी में कोई नहीं आएगी और नहीं मैं तुम्हारे साथ कहीं दूर भाग कर शादी करूँगा किसी को धोखा दे कर उनका दिल दुखा कर तुमसे शादी नहीं करना चाहता मैं रेती रिवाजों के साथ तुम्हें अपनाना चाहता हूँ कितने भी मुश्किले आएं मैं तुम्हारा साथ नहीं छोड़ूँगा मेरे दिल को छूने वाले ये सारी अलफाज आपके बेटे के हैं उझे उनसे दूर मत कीजी माझे रोक लो खुद को उसके साथ शादी का मतलब है मौत को गले लगाना लाचारों की रक्षा के लिए आपके यहां शेर पैदा हुआ है फून का फर्स है जो ऐसा फर्स निभाते हैं लोगों के दिल में रहते हैं और जो जुल्म सहते हैं उसे बुस्तिल कहते हैं याद कीजिए प्रश्टाचार को मिटाने के लिए यहां पैदा हुआ है एक लायन और दुश्मनों पर हुकूमत करने वाला वो है एक डिक्टेटर लौ एन ओर्डर को सही दिशा दिखलाने वाला एक रूलर माची देवता कोई भी अवतार ले सकते हैं आपकी छट के नीचे इनसाफ का एक देवता आया है उस भगवान को भी धर्टी पर हुनी वाला जुम तो दिखता ही होगा न उसी जुम को जर से मिटा कर खात्म करने के लिए मेरी पती ने इस धर्टी पर जन्म लिया है आप उस देवता को पहचान नहीं रही इस दियोंने घर से बाहर रखा हुआ है ऐसा अन्याय आप कैसे कर सकती है आप घर की बड़ी है आप हिमत कैसे हार सकती है आपके इस गुरूर की वज़े से आज हो इस वक बाहर है दुनिया हम पर हस रही है उन पर इतना जुन करने के बावजूत हम पर कोई भी कस्टाता है तो वही पहुँचते है उनका बस शरीर वहां पर है उनकी आत्मा यहीं इस घर में है माजी यहीं पर है तुम्हें इतना बोलने की इजासत इसलिए मिली क्योंकि दामाद जी के दोस्त की बेटी हो मैं हार जोड़ती हूं हमारी घर के समस्या से दूर रहो इसी में भलाई है रुकिये मैं बात करता हूं माजी तुम यहां क्या कर रही है मैंने अपना जीवन साथी चुन लिया है वो इस दुनिया का सबसे अच्छा इंसान है घर वाले नहीं माने इसलिए घर छोड़ दिया अब आप ही बताएए मैंने सही किया न बैसे मुझे तुम्हें रोकने का कोई अधिकार नहीं फिर भी तुमने घर वालों का दिल जीता है उनसे घुल मिल गई है इसलिए ये ठीक नहीं है तो ठीक क्या है बताएए न देखिए आपकी दीदी को कुछ हुआ तो जीजा जी है आपकी दादी को कुछ हुआ तो सब के सब हैं लेकिन आपका यहां ख्याल रखने वाला कोई नहीं है मुझे आपसे महांबत है इनकार मत कीजिएगा इस बारे में मैं कभी नहीं सोचते घर से निकलते वक्त पता नहीं होता कि लोटूंगा की नहीं ये बिना गैरेंटी की लाइफ क्या तुम्हें मन्जूर है गैरेंटी वारेंटी देखने के लिए ये कोई बिजनिस डील नहीं है सिंदकी है मुझे आप पसंद है हर हालत में पसंद है आपकी बात है मुझे पसंद है आपके साथ बिताया हर बल मुझे पसंद है तुमने सिर्फ इस गाउं का ही बाला नहीं किया बल्कि इतने सारी अनाद बच्चों को सहारा दिया है उन्हें दो वक्त की रोटी खिलाते हो बटके हुए को सही रास्ते पर लाते हो अट लिस्ट सिर्फ एक दिन के लिए अपनी पत्नी बनाकर मुझे अपने कदमों में जगे दे सकते हो प्लीज महां जाकर मैं भूलतो नहीं जाएगी आई आई जल्दी बचिए जल्दी बचिए बचिए जल्दी बचिए वो तुझे ढूंटे हुए यहां दरूर आएगा गाउँ छोड़कर जाने के लिए उसने मुझे मजबूर किया था मेरी दब से संकी हुई है जब उसने मेरे गाल पर तमाचा मारा था उसने मेरा घर तबाह कर दिया लोगों के सामने मेरी बेवज़ती की उसे जिन्दा महीं छोड़ूंगा मैं खत्म कर डालूंगा मैं उसकमीने को उसे ललकार कर बड़ी गलती कर दी देख तेरी सामने शेर खड़ा है वही सजा देगा तुझे दो मनेट तो मजी आजा आजा है यह जोतेगा मैं खक्ड़ूंगा मैं शेबेड़ूंगा मैं चोड़ूंगा मैं शेंरेगे नदोंगा और्भणा मैं गलती है जो अर। कि अध्से झाल बस थोड़िदे रख हुप I love you. I love you. I love you. Shweta? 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 Shweta-tingani? 99.995.994.995.9995.995.islop g wish also hai presum. 느낌이 è ingins. Ichmuchsoldi. mydachi. श्वेता आंखे खोलो श्वेता देखो मैं तुम्हारे सामने हो श्वेता मेरी भाद सुनो श्वेता आंखे खोलो ना श्वेता गाड़ी ले आओ जल्दी तो अस्पिरिल जाना है बुचे मुचे कर ले बुचे कर देशल जाना है जाओ जाना है जाना है सर शीट कि वह जब से लौटकर आया है बहुत बड़ी मुसीबत बन गया है जब तक वो बाहर था हमारी पांचों उंग्लियां घी में थी अब बाजी उसकी तरफ हो गई है तो मैं मैं इसलिए एक सलाह देता हूँ देखो तुम यहां रहोगे तो तुमारा जीना मुश्किल हो जाएगा वो पहले ही तीन कतल कर चुका है अगर मेरी पावर का सही स्थमाल किया होता तो उसे अच्छा साबक सिखाते हमेशा काम शांती से करना चाहिए तेरा बाप यह बात नहीं समझता है जोटे वाले को शांती से सुला देते तो उसका भाई भोचाल बनके नहीं आता उपर से तेरा बाप हमेशा मेरी कंदी प्रेक्क के बंदूख चलाता है प्राक्टिकली जो कुछ भी तुम कह रहे वह बिल्कुल करेक्ट है जिसको मैंने बनाया उसका फायदा उठाना कोई गलत बात है मेरे सामने खड़े ओकर बात करने के हिमत किस्में है बता मेरे पास यह पावर है वो पावर है ऐसे पावर है यह बोलना बहुत आसान है लेक मेरे बगैर तुम कुछ बेसाबित नहीं कर सकते तुम सिर्फ खुदकुशी कर सकते हो जिते अंद्र यू आ ओल्वेस पाफेक्ट तुम्हारी कुरसी पक्की समझो सियम तुम्हारा नाम अनौंस करने जा रहे है इस वक्त तुम क्या सोच रहे हो ये मैं जानता हूँ तुम पर क्या बीद रही है ये भी जानता हूँ तुम्हें अपने आपको समहालना ही होगा तुम्हारे दुश्मन ने मुझे बहुत बड़ा चैलेंज किया है तुम्हें जीतना ही होगा मैं तुम्हें उस सीट पर पैठा देखना चाहता हूँ ना जानता हूँ तुम्हारे बाए हाथ का खेल है बस तुम हैदरबाद पहुचो तुछ MLS के बीच में रहकर उनके बीच दरार डालनी है मतलब मेरे कंधे पर रखकर बंदुग चलाना चाहते हो अब उनकी जान को कोई खत्रा नहीं है कुछ दिनों के बाद आप उन्हें घर ले जा सकते हैं इसे भगवान की लीला ही समझे मुझे माफ करती चेता दीमों मैंने जान बुझ कर दुश्मनों को दावत नहीं दी वोनी को कौन टाल सकता है एक काम और बचाय जिसे पूरा करने के बाद आपके सामने कभी नहीं आउंगा इनसाफ के लिए कफन बादने वाले तुमें एक शेर हो तुमने जो कुछ भी किया हाला आथ को देखते हूँ वो बिल्कुल गलत नहीं था तुम्हें अपने परिवार वालों के फिक्र थी तुम्हारे इस बात को मैं कभी समझ ही नहीं सकी कभी पहचान ही नहीं पाई तुम्हें खुद से दूर भेजा ये सोच करकि शांती से रहेंगे लेकिन तुम्हारे बगैर हम जी नहीं सकते ये बात आथ समझ में आई है अपने लिए जीना कोई जीना नहीं है अपनों के लिए जो जीए सही माइने में वही जीना सही जीना है बिटा अपनी खुशी के लिए मैंने तुम्हें अपनी नजरों से दोर कर दिया था पेटा जिन्दे के बर तुमानात की तरह रहे इसके लिए मुझे माफ कर दादी माँ, नहीं दादी जीतेंद्र अमेले वाईजक से आने के बाद यहाँ पर नहीं आये क्यों अब मैं वो कैसे बताऊं कि बोलो वो लोग पल्टी खाते यह क्या बात होई इतने कम समय में तुमने इतनी सारी पार्टियां बदल दी बाप रे बाप तुम तो बड़े तेज निकले बाई क्या कर सकते राज नी दिये वक्त के हिसाब से पैंतरे बदलने पड़ते हैं यह सभी बात है अरे सुबाराओ जी आप ही तो कुछ बोलिये ना आप तो पुराने की लारी हैं आपने तो पार्टी बदलने में रेकॉर्ड बना लिया अरे यार वो जी तंदर को टिकेट देने के लिए हम सब को पैसो से तॉल रहे हैं एक तरफ वो नोट की गड़ी दिखाते हैं दूसरी तरफ गुर आते हैं तो आप्शन ही क्या बचा अरे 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 अकसर ताज होटल के सिवाए कहीं और ना मिलने वाले महान हस्ती आप भी यहां पदा रहे हैं यहां नहीं आता तो सिधा सम्षान पहुच जाता तो गुरु जी वो महान हस्ती कहां है जिनोंने हमें दूगनी कीमत देकर खरीदा है उनका बहुर इंतजार नहीं होता अरे वाह लगता है शीर आ रहा है इसके साथ रहने में बहुत पैदे हैं आपको क्या चाहिए मुझे बिजनस करना है वर्षों से अपनी पार्टी के लिए दिन रात करके मैंने बहुत मेहनत की है बदले में उन्होंने मुझे क्या दिया उन्होंने मुझे धोखा दिया और सारे के सारे गिरगिट की तरह रंग बदल दी और मुझसे कहा कि तुम्हारी हैसियत नहीं है जाओ अपना काम करो माना कि मुझसे भूल हो गई वो क्या हुआ कि एक एकर जमीन मैंने अपने कबजे में कर ली और उसे मैंने अच्छी कीमत लेकर बेस दी ऐसी चोटी मोटी जमीनों पर लोग कब्जा तो करते ही रहते हैं जनता की आप के बारे में क्या रही है मेरे जैसा मेहनती और कोई है क्या नू वन पूरी मेहनत से रेलवे में घपला किया कोई कुछ नहीं कर पाया मेरे गाँ में शॉपिंग मॉल बना के दिया, गाँ वाले खुश हो गए इसलिए अब मैं जो भी कहता हूँ, तो बेवकूफ जनता चुप चाप मान लेती है आपकी क्या रहे? मैं अब और बढ़ा चढ़ा कर आपके सामने क्या कहूँ जनता हमें वोट देती है हमारा काम देखकर और जनता की इच्छा पूरी करना हमारा फर्ज है इस हिसाब से जो भी चलेगा वो कभी फेल नहीं होगा और मान लोगर गलती से कोई फेल हो भी गया, तो वो घर में बैट कर भी जनता की सेवा कर सकता है इसी तरह मुझे भी कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ती, हमारे देश का हर नेता कैश या बोल बचन से नहीं बिकता है सर, अपनी एरिया का सारा टेंडर में ही लेता हूँ एक 50CR ओकी कीजिए, नेता जी काम खतम नहीं होने देंगे और उस रकम को अगर आप ATCR कर देंगे, तो सब काम छोड़ कर ये उसी में लग जाएंगे क्लियर है सर, कुछ भी काम कराना हो तो पैसा बहुत जरूरी है, वरना काम पूरा नहीं होते अपने पुराने पार्टी से बोर हो गया था, इसलिए हवा पानी बदलने के लिए इधर आया हूँ जनता आपके बारे में क्या सोचती? वो तो भेड बकरी हैं सर जी, जब भी चुनाओ का वक्त आता है, मैं 50 करोर लेप्टॉप के जरीए क्रिकेट मैच के दाव में लगा देता हूँ और उसके बाद क्या होता है, यह आप नहीं जानते हैं सर जो भी पैसा हम इस मैच के जुए में जीतते हैं, उस पैसे से लोगों को बिर्यानी खिलाते हैं और दारू पिलाते हैं वही लोग चुनाओ के समय मेरे लिए नारा लगाने का काम करते हैं इस तरह से मैं लोगों को अपनी मुठी में रखता हूँ सर सर, हर कोटेशन के लिए मैं आपको एक सी आर देने के लिए तयार हूँ सर अब पुराने सिस्टम को उठा कर फैंक दीजिए, पुराने सिस्टम का यहां कोई काम नहीं है सर आपके एरिया में जनता को बहुत प्रॉब्लम्स है, उनके साथ इंसाफ नहीं हो रहा, इसलिए आप लोग पार्टी बदलना चाहते हो, यहां इमान किसी के पास नहीं है सीनियर अगर हमारी मदद ना करे, तो आप ही बताए हम भला जनता की सेवा कैसे करेंगे आज के स्वार्थी दोर में जनता जनता करके क्या बीन बजा रहे हूं, आप पापे मैं कहां पर हूँ एक थपड में तुम्हारी ये हालत है, सोचो अगर घूसा पड़ता तो क्या होता आपने इसे क्यों मारा, आपको क्या हाग बंद आए, हम यहां से वॉक आउट कर रहे हैं, अभी उस वॉक आउट को नॉक आउट कर दिया, इसने एए, इदर आओ, इदर आओ तुमारी मा की उम्र क्या है? 75 साल उन्हें किसी भी कीमत पर पेचोगे? मा को कोई बेचता है साल तुम लोगों के दिल में जनता के लिए कितना प्यार है, अब समझ में आया जब अपनों की बात आती है, तो इमान, धर्म, कर्म, फर्ज, सब कुछ याद आता तुमको जब मंत्री बन जाते हो, तो इमान गया, धर्म गया, कर्म गया, फर्ज गया यहाँ तक की जनता की दूर दशा करते हो सत्याचार को रोको, अपने एरिया में जाओ, एक-एक घर में जाओ और पूछो उसे कि उनकी समस्या क्या है, वरना तुम लोगों की समस्या बढ़ जाएगी बी कैरफूल, बी कैरफूल उन्होंने कितनी सही बात कही है, हमारा फर्ज याद दिला दिया, चलो सबस्वाल कि पुआ है में Wedip कि झाज़ भी उाद वर निक थाँ में तो अबाज रप अबाज प्रवन थो उुष्र बwehr ठाइब दो सुष भाल जई जा खाइब लो जा भाल हाई दो एाईब भाल हाई एख एख ब खाइब जा हम भाल दो मलायर कर दो सक्टाए wanna जहाँ अmee हाईब उिए西 जो पखग माल पार झां पार वांग मेवस्ट झाड़ी Communist कर दो को जो करते हिं साथ चर पुषने के लिया कि अख़ती है कर दो चिर है पिर्दय के लाइ कर दो कि आद। अस wine for videos क मेरे देह को कि अफो आदार बाल बहुँ पोँ बुआ यूँен महान हस्तियां कह गई है समाज ही मंदिर है जनता उसका देवता मैं भी यही मानता हूँ जब तक इंसाफ नहीं मिलेगा मैं यूँ लड़ता रहूंगा असली नायक वो होता है जो हक के लिए लड़ता है वो इंसाफ की सिवा करता है ना की अपनी सिवा दिर इस नो किंग इन दिमोक्रसी अउली पीपल आर दर रूडर निरणे भी आपको और विजेता भी आप भी यथो धर्मा तथो जया यहाँ पर धर्म है वहाँ अवश्य जीत है दिस दविक्टरी आपकी विक्टरी